भारत के स्पेस प्रोग्राम ने बीते आठ दशकों में बड़ी तरक्की की है। भारत चांद पर कदम रख चुका है, उस जगह को चूम चुका है जहां आज तक कोई नहीं पहुंच पाया। भारत ने मिशन आदित्य के जरिए सूरज से भी आंखें मिला ली हैं। अब हम स्पेस में अपना खुद का घर बनाने जा रहे हैं। गगनयान नाम से ह्यूमन मिशन लॉन्च करने के बाद इसरो साल 2035 तक अपना खुद का अंतरिक्ष स्टेशन स्थापित करने की योजना बना रहा है। इसे भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन कहा जाएगा। अभी अंतरिक्ष में दो स्पेस स्टेशन काम कर रहे हैं। एक इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है जिसे रूस, अमेरिका के सहयोग से बनाया गया है। दूसरा चीन का तियांगोंग स्पेस स्टेशन है। अपना स्पेस स्टेशन बनाने के बाद भारत अमेरिका, रूस और चीन जैसी इंटरनेशनल स्पेस प्लेयर की लिस्ट में शामिल हो जाएगा। आइए समझते हैं क्या होता है स्पेस स्टेशन, इसमें एस्ट्रोनॉट्स कैसे दिन गुजारते हैं, स्पेस स्टेशन में कौन कौन सी सुविधाएं होती हैं, भारत का स्पेस स्टेशन कैसा होगा, ये कब तक तैयार हो जाएगा, इसे तैयार करने में क्या क्या चुनौतियां आएंगी, स्पेस स्टेशन क्या होता है। स्पेस स्टेशन को ऑर्बिटल स्टेशन कहते हैं। इसे एस्ट्रोनॉट्स के रहने के लिए सभी सुविधाएं हो ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। यानी ये स्पेस में मैन मेड स्टेशन होता है जहां धरती से कोई एस्ट्रोनॉट जाकर रह सकता है। इस स्टेशन में इतनी क्षमता होती है कि इस पर स्पेसक्राफ्ट उतारा जा सके। इन्हें पृथ्वी की लो ऑर्बिट कक्षा में ही स्थापित किया जाता है। अभी कितने स्पेस स्टेशन हैं? अप्रैल 2018 तक दो स्पेस स्टेशन पृथ्वी की कक्षा में हैं। पहला इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन और दूसरा चीन का शांगोंग दो। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा और रूस की स्पेस एजेंसी रोस्कोस्मोस की अगुवाई में तैयार किया गया है। अलग अलग देशों के एस्ट्रोनॉट और साइंटिस्ट इसमें काम करते हैं, जबकि चीन के स्पेस स्टेशन शांगोंग का मतलब आकाश महल है। शांगोंग पृथ्वी की कक्षा से 340 से 450 किलोमीटर दूर है। आने वाले समय में चीन अपने स्टेशन का आकार बड़ा करने वाला है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में क्या क्या सुविधाएं हैं? इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन 2011 में बनकर तैयार हुआ। इसमें एक साथ छह एस्ट्रोनॉट रह सकते हैं। इसको अमेरिका, रूस, फ्रांस समेत कुल 18 देशों ने मिलकर तैयार किया है। इसके कंट्रोल यूनिट को रूस के रॉकेट से लॉन्च किया गया था। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की लंबाई 109 मीटर है। आइस न्यूनतम 330 किलोमीटर और अधिकतम 435 किलोमीटर की ऊंचाई पर पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है। धरती पर आइस का वजन चार लाख बीस हजार किलोग्राम होगा। इसे बनाने में पंद्रह हजार करोड़ डॉलर खर्च हुए हैं। आइस में एस्ट्रोनॉट के रहने के लिए छह स्लीपिंग रूम होते हैं। इसमें दो बाथरूम और एक जिम भी है। आइस के जिम को एडवांस रेजिस्टिव एक्सरसाइज डिवाइस कहते हैं। यहाँ अंतरिक्ष यात्री वर्कआउट कर सकते हैं, लेकिन वर्कआउट करते समय वैक्यूम सिलेंडर का इस्तेमाल करना पड़ता है ताकि वजन सिमुलेट हो। आइस में अंतरिक्ष यात्री स्क्वाट, डेडलिफ्ट और बेंच प्रेस कर सकते हैं। इससे अंतरिक्ष यात्रियों का मसल मास और बोन डेंसिटी मेंटेन रहता है। आइस में एस्ट्रोनॉट के खाने पीने, पढ़ने लिखने, सोने का सारा इंतजाम होता है। उनकी हर एक्टिविटी को धरती से मॉनिटर किया जाता है। आइस अभी पृथ्वी के चारों ओर अट्ठाईस हजार एक सौ तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चक्कर लगा रहा है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को बनाने में किस मेटल का हुआ इस्तेमाल? इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में सबसे प्रमुख धातु एल्यूमिनियम और स्टील का इस्तेमाल किया जाता है। एल्यूमिनियम हल्की होती है, लेकिन कई उपकरणों में मजबूती की अधिक जरूरत होती है। इस लिहाज से स्टील का भी इस्तेमाल किया जाता है। इनके अलावा केवलार सेरेमिक का भी खासा इस्तेमाल हुआ। आइस में टाइटेनियम, कॉपर के साथ कई मिश्र धातु और पॉलीमर का भी इस्तेमाल हुआ है। स्पेस में अब तक क्यों फंसी हैं सुनीता विलियम्स? क्या रेस्क्यू ऑपरेशन में इसरो कर सकता है नासा की मदद? कैसा होगा भारत का स्पेस स्टेशन? भारत के स्पेस स्टेशन में पांच मॉड्यूल होंगे। इन्हें अलग अलग मकसद जैसे एस्ट्रोनॉट के रहने, रिसर्च के लिए, कम्युनिकेशन के लिए किया जाएगा। शुरू में इसे तीन एस्ट्रोनॉट के रहने के लिए डिजाइन किया जाएगा, बाद में इसकी कैपेसिटी बढ़ाई जाएगी। डैश भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन कुल मिलाकर 27 मीटर लंबा और 20 मीटर चौड़ा होगा, यानी इसका साइज एक फुटबॉल मैदान एक सौ दशमलव पाँच आठ मीटर लंबा और चौसठ दशमलव शून्य एक मीटर चौड़ा के चौथाई हिस्से के बराबर होगी। इस स्पेस स्टेशन का वजन बावन टन होगा। ये पृथ्वी की निचली कक्षा में 400 किलोमीटर ऊपर स्थापित किया जाएगा। भारत के स्पेस स्टेशन में कई तरह के रिसर्च वर्क के लिए इंटीग्रेटेड रूम होंगे। इसमें एक लिविंग क्वार्टर्स होगा, जहां तीन से चार एस्ट्रोनॉट के रहने की जगह होगी। इसका लेबोरेटरी स्पेस साइंटिफिक प्रयोगों के लिए होगा। इसके कंट्रोल सेंटर में स्टेशन की मॉनिटरिंग और ऑपरेशंस को देखने के साथ एक्सपेरिमेंट्स को चलाने के काम होगा। इसकी तरह भारत के स्पेस स्टेशन में भी एक कपोल होगा, यानी बड़ी सी खिड़की। इससे एस्ट्रोनॉट स्पेस से धरती को देख सकेंगे, साथ ही स्पेस में हो रही एक्टिविटी की मॉनिटरिंग कर सकेंगे। बेस डॉकिंग और बर्थिंग सिस्टम से भी लैस होगा। इससे स्पेसक्राफ्ट बड़ी आसानी से स्टेशन से जुड़ जाएंगे। यही नहीं, बेस बिजली पैदा करने के लिए रोल आउट सोलर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेगा। शिव शक्ति पॉइंट को चूमेगा भारत का चंद्रयान चार। इसरो चीफ ने बता दिया पूरा प्लान। इसरो के अपकमिंग प्रोजेक्ट्स क्या हैं?
इसरो ने मार्च 2028 में वीनस मिशन यानी शुक्रवार ग्रह पर एक स्पेसक्राफ्ट भेजने का लक्ष्य बनाया है। इस स्पेसक्राफ्ट का नाम शुक्रयान होगा। किसी ग्रह की ओर भारत का ये दूसरा मिशन होगा। इससे पहले भारत 2014 में मार्स ऑर्बिटर मिशन भेज चुका है। डैश शुक्रयान मिशन के लिए 1236 करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं। शुक्रयान शुक्रवार ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाने के बाद उसकी सतह की स्टडी करेगा। उसके वायुमंडल, बादलों, उसकी धूल, उसमें उठने वाले ज्वालामुखियों का अध्ययन करेगा। इसके अलावा चंद्रयान चार मिशन के तहत अगले 36 महीनों में 2014 करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं। इस मिशन के तहत पांच मॉड्यूल होंगे, जिन्हें दो अलग अलग समय पर लॉन्च किया जाएगा। चंद्रयान चार मिशन चांद की सतह पर स्पेसक्राफ्ट उतारने, चांद की मिट्टी के सैंपल जुटाने, उन्हें वैक्यूम कंटेनर में स्टोर कर वापस लाने से जुड़ा है। ये मिट्टी उस जगह से लाई जाएगी जहां chandrayaan-3 उतरा था। इस जगह को शिव शक्ति पॉइंट कहा जाता है। इसी के तहत चांद की कक्षा में दो अंतरिक्ष यानों के एक दूसरे से जुड़ने और अलग होने की प्रक्रिया भी शामिल होगी, जिसकी कोशिश भारत ने अभी तक नहीं की है। ये सभी कोशिशें 2040 तक चांद पर किसी भारतीय को उतारने की दिशा में की जा रही हैं। केंद्रीय कैबिनेट ने इसके अलावा किसी भारतीय अंतरिक्ष यात्री को भेजने से जुड़े गगनयान मिशन को जारी रखने और भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन बनाने लिए बीस हजार एक सौ तिरानवे करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन के पहले मॉड्यूल को शुरू करने के लिए दिसंबर 2029 तक की समय सीमा रखी गई है, जिसके तहत सभी लॉन्च और ऑपरेशन पूरे करने होंगे। इससे पहले गगनयान मिशन के तहत दो मानवरहित और एक मानवयुक्त मिशन को मंजूरी दी जा चुकी है। जिस चौथी परियोजना को सरकार ने मंजूरी दी है वो है नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल सूर्य है। ये लॉन्च व्हीकल मौजूदा जीएसएलवी और पीएसएलवी की जगह लेगा। अभी भारत 10 टन वजन तक के उपग्रहों को भेजने की क्षमता रखता है, जो अगली पीढ़ी के लॉन्च व्हीकल से 30 टन हो जाएगा। इसरो का धरती से आसमान का सफर, साइकिल से रॉकेट, बैलगाड़ी से ढोया पायलट, चांद पर रखा गया कदम और सूरज से मिलाई आंख, क्या कहते हैं इसरो चीफ। भारत सरकार ने अंतरिक्ष विज्ञान की दिशा में जो ये लक्ष्य तय किए हैं वो काफी महत्वाकांक्षी हैं। इन्हें पूरा कैसे किया जा सकेगा? इसी सिलसिले में एनडीटीवी ने इसरो के चेयरमैन डॉक्टर एस सोमनाथ से खास बात की। चंद्रयान चार चंद्रयान तीन से कितना अलग होगा? इसके जवाब में एस सोमनाथ कहते हैं, चंद्रयान तीन में हमने चांद के साउथ पोल पर सॉफ्ट लैंडिंग की। pragyan rover ने कई साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट किए। चंद्रयान तीन ने चांद के जिस जगह पर सॉफ्ट लैंडिंग की थी, चंद्रयान चार का मिशन वहीं से शुरू होगा। चंद्रयान चार शिव शक्ति पॉइंट चंद्रयान तीन के।
सॉफ्ट लैंडिंग वाली जगह की मिट्टी, चट्टानों और धूल के सैंपल कलेक्ट करेगा। 2040 तक चांद पर भारतीय को उतारने की दिशा में चंद्रयान चार अहम मिशन है, एस सोमनाथ ने कहा। chandrayaan-3 धरती पर वापस नहीं आया, लेकिन चंद्रयान चार वापस लौटेगा। पहली बार हम चांद की सतह से कुछ पत्थर और मिट्टी के सैंपल भारत लेकर आएंगे। हालांकि चंद्रयान चार मिशन इतना आसान भी नहीं होगा। इसके मॉड्यूल का डिजाइन करना है, दो अलग अलग लॉन्चिंग है, डॉकिंग भी एक बड़ा चैलेंज है। उसके बाद चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करना है, फिर रोबोटिक आर्म्स से सैंपल कलेक्ट करना, उसके बाद टेक ऑफ करके धरती पर वापस आना। ये बहुत चुनौती भरा काम है, लेकिन हम इसके लिए तैयार हैं। नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल क्या है? इसके जवाब में एस सोमनाथ कहते हैं, अभी हम दो तरह के लॉन्च व्हीकल का इस्तेमाल करते हैं, PSLV polar satellite launch vehicle और GSLV geosynchronous satellite launch vehicle. अब हम नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल यानी एनजीएलवी के निर्माण पर विचार कर रहे हैं। इसे जियो स्टेशनरी ट्रांसफर ऑर्बिट में 10 टन की पेलोड कैपेसिटी के साथ लाया जाएगा। ये मीथेन, इथेन और क्रायोजेनिक गैस से चलेगा। भारत ने स्पेस स्टेशन मिशन के लिए चुना prime astronaut group captain Shubhanshu Shukla.